जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करेंगे बंटवारा के बारे में। थोड़ा अलग किस्म के बंटवारा के बारे में बात करेंगे, क्योंकि जो सवाल आया है ना वो बिल्कुल अलग तरह के आया है। कई लोगों ने पूछा है कि पैतृक संपत्ति है, मतलब कि पिता के नाम से है, दादा के नाम से है, परदादा के नाम से है, किसी के नाम से संपत्ति है, पूर्वजों के नाम से संपत्ति है, और उस ज़मीन पर उस ज़मीन पर मैंने अपने पैसों से मकान बनवाया, उस ज़मीन पर मैंने अपने पैसों से मकान बनाया है, या फिर अपना पैसा खर्च करके मकान जो बना हुआ था उसमें दूसरा मंजिल तीसरा मंजिल मैंने बनवाया है, तो क्या क्या उस ज़मीन पर मेरा हक होगा, या फिर मैं एक्स्ट्रा ले सकता हूँ, या फिर अपने मकान का हिस्सेदारी सबसे मांग सकता हूँ खर्चा। इसमें बहुत तरह के प्रश्न आए हैं, सारी डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा, सबका आंसर भी बताऊंगा, तो आप बने रहिए पूरे वीडियो में, पूरा वीडियो को देखिए। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि वीडियो को लाइक आप जरूर कीजिए। वीडियो जो देख रहे हैं नीचे में लाइक बटन है, उसको लाइक करना आप ना भूलें। वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। वीडियो को लाइक करेंगे तो मेरा हौसला बढ़ेगा, मैं इसी तरह से आपके सवालों के जवाब पे वीडियो बनाता रहूँगा और नया नया टॉपिक लाता रहूँगा। तो लाइक तो आप कीजिए ही कीजिए, और वीडियो को पूरा देखिए तभी आपको समझ में आएगा। स्किप मत करिए, वीडियो पूरा देखिए, कम समय में बताने का प्रयास करूँगा। तो आते हैं अपने टॉपिक पर कि पिता के प्रॉपर्टी पर बेटा ने मकान बनवाया, या फिर पैतृक ज़मीन पर मकान बनवाया, या फिर दूसरा तीसरा मंजिल अपने पैसों से बनवाया। जैसे कि पैतृक संपत्ति है, पिता का, दादा का, परदादा का बंटवारा नहीं हुआ है, आपने वहाँ पे मकान बनवा दिया अपने पैसों से, या फिर मकान बना हुआ है आपने दूसरे मंजिल पर पैसा लगा के बनवा दिया, तीसरे मंजिल पर पैसा लगा के बनवा दिया, कुछ भी किया आप अपने पैसों के कर रहे हैं। लेकिन जब बंटवारा की बारी आती है तो उस समय झंझट, लफड़ा, लड़ाई इसलिए होने लगती है कि उसमें एक भाई ये बोलने लगता है कि मैंने पैसा लगाया है मकान में, मेरा खर्चा लगा हुआ है, मेरा मेहनत लगा हुआ है, इसीलिए मैं ज़मीन ज़्यादा लूँगा, या फिर जो मकान बना हुआ है उसके बदले पैसे लूँगा। कुछ न कुछ लफड़ा होता ही है। इस तरह के विवाद एक दो नहीं है, अपने देश में लाखों की संख्या में, क्योंकि ज्वाइंट फैमिली होता है। आप अक्सर देखते होंगे कि अपने देश में गाँवों में ज्वाइंट फैमिली होता है, और ज्वाइंट फैमिली जब होता है तो उसमें साथ में काम करते हैं, कोई ज़्यादा कमाता है, कोई कम कमाता है, कुछ दिनों बाद अलग भी हो जाते हैं, लेकिन घर एक जगह रहता है। तो जो ज़्यादा कमाता है वो अपने पैसों से घर बनवा लेते हैं, या फिर घर बना हुआ है तो उसका मरम्मत करवा लेते हैं, मेंटेनेंस करवा लेते हैं, या फिर पिता ने घर बनाया हुआ है तो ऊपर से दूसरी मंजिल तीसरी मंजिल बनवा लेते हैं। बाद में जब बंटवारा की नौबत आती है जब बंटवारा की नौबत आती है तो उस समय होता क्या है कि जो पैसा लगाया हुआ है, जिसका पैसा लगा हुआ है उस मकान में, वो बोलता है भाई मुझे तो ज़्यादा प्रॉपर्टी चाहिए इसलिए कि मैंने अपने पैसों से मकान बनवाया। या फिर ये बोलता है कि मैं इस मकान में रहूँगा, तुम दूसरा मकान बना लो अलग ज़मीन में, क्योंकि मैंने अपने पैसों से मकान बनवाया। या फिर ये बोलता है कि दूसरी मंजिल तीसरी मंजिल मैंने बनवाया, जब तक पैसा नहीं दोगे तब तक बंटवारा नहीं होगा। तो आपको जानकारी के लिए बता दूँ कि कानून क्या कहता है। ये तो आपकी हठधर्मी हुआ, आपका जिद हुआ, लेकिन कानून क्या कहता है तो आपको जानकारी के लिए बता दूँ कि आपने पिता के या दादा के प्रॉपर्टी में मकान बनवा तो लिया, बनवा लिया, सब कुछ कर लिया, ठीक है, लेकिन कानून ये कहता है कि वो मांगने का राइट आपका नहीं है, क्योंकि आपने अपनी मर्जी से बनवाया। जब तक उस प्रॉपर्टी का बंटवारा नहीं हुआ, ज़मीन का बंटवारा नहीं हुआ था और पूरे में आपने मकान बनाया, आपने मकान बना लिया, लेकिन वो जो ज़मीन है वो ज़मीन है आपके पिताजी के नाम से या फिर आपके दादा के नाम से या परदादा के नाम से, किसी के नाम से हो, पैतृक संपत्ति है। जब पैतृक संपत्ति है तो पैतृक संपत्ति में सबका अधिकार होता है और उस संपत्ति पे, उस ज़मीन पर जो नीचे का है, उस ज़मीन पर, उस धरती पर वो मकान बना, तो आपने ऊपर मकान बनाया, लेकिन नीचे जिसका हिस्सेदारी है, जिसका हक है, उससे आपने लिखित कोई भी बंटवारा नहीं किया, ना ही कोई लिखित आदेश लिया, ना कोई लिखित आपने सहमति लिया, अपने मर्जी से बनाया। भले ही आप दोनों में मिलत रहा हो, प्रेम रहा हो, भाईचारा रहा हो, आपने बना लिया हो, बाद में नहीं बनता हो, वो अलग बात है, लेकिन यहाँ पे जब कोर्ट की बारी आएगी तो वहाँ पे हर चीज़ लिखित खोजा जाएगा। वहाँ पर हर चीज़ लिखित खोजा जाता है, चाहे पंचायत द्वारा ही पंचनामा बना हुआ हो या फिर कोई नोटरी द्वारा ही एफिडेविट बना हो या फिर आप दोनों के सहमति से सिग्नेचर से ही कोई स्टाम्प पेपर पर कोई पेपर बना हो गवाहों के साथ में, इस तरह का कुछ है तभी आप दावा कर सकते हैं अपने मकान में पैसा या खर्च वापस पाने के लिए, अन्यथा आप उस पर दावा नहीं कर सकते हैं। क्योंकि घर जब आप बना रहे हैं और उस प्रॉपर्टी में, उस ज़मीन में सबकी हिस्सेदारी है, आपके सारे भाई का है, आपका चाचा का भी अगर नहीं बंटवारा हुआ तो उसका भी है, लेकिन आप घर बना लिए और उसमें सभी का हिस्सा है तो किधर से भी मांग सकता है। जब बंटवारा होगा तो हो सकता है आपने जहाँ मकान बनवाया वहाँ उसकी हिस्सेदारी पड़ जाए, तो मकान का पैसा देने का उसका जिम्मेवारी नहीं है, उसका कोई भी राइट नहीं है, आपका कोई भी अधिकार नहीं है कि आप प्रेशर करके ज़बरदस्ती करके उससे पैसा लें। ऐसा कोई भी रूल नहीं है, ऐसा कोई भी लॉ नहीं है, क्योंकि बिना बंटवारा का आपने मकान बनाया है, ये आपकी गलती मानी जाएगी और आपको उसे छोड़ना पड़ेगा या फिर कोर्ट जाना पड़ेगा आपको, और कोर्ट से आदेश लेकर फिर तोड़ के उसको वापस आपको हटाना पड़ेगा। जिसके हिस्से में ज़मीन आएगी वो वहाँ पे बनाएगा, अगर आपके हिस्से में आ गई तो ठीक है, उस मकान को आप रख सकते हैं, लेकिन फिर ज़्यादा दूसरे में अगर वो हिस्सा आ रहा है तो फिर तोड़ के आपको हटाना पड़ेगा। उस मकान के बेस पे आप ज़मीन पे दावा नहीं कर सकते हैं, प्रॉपर्टी पे दावा नहीं कर सकते हैं, क्योंकि प्रॉपर्टी पैतृक है और उसमें सभी का सभी का बराबर हिस्सा है। हाँ, पिता के नाम से अगर प्रॉपर्टी है, आपके पिता के नाम से प्रॉपर्टी है और आपने उस पर मकान बना लिया है, आपने उस पर मकान बना लिया है, लेकिन आपके भाइयों में इस चीज़ की झगड़ा हो रही है कि मैं इधर लूँगा, मैं उधर लूँगा, मैं यहाँ लूँगा, मैं वहाँ लूँगा, लेकिन पिता अगर जीवित है और पिता के नाम से प्रॉपर्टी है तो आप इतना कर सकते हैं कि उनके जीते जी अगर बंटवारा कर रहे हैं तो आप पिताजी से उस ज़मीन का हिस्सा अपने नाम से लिखवा सकते हैं, चाहे कारण जो भी रहा हो, आप उनको कहकर ये लिखवा सकते हैं कि मैंने मकान तो बना लिया है, बाद में आप नहीं रहेंगे तो हम दोनों भाइयों में, तीनों भाइयों में, चारों भाइयों में, जितने भी भाई रहेंगे, झंझट होगा, लड़ाई होगा या बहनों से लड़ाई होगी, इससे बेहतर है कि जितने दूर में घर बना हुआ है, मकान बना हुआ है, वो हिस्सा मेरे नाम से आप रजिस्ट्री कर दें। और पिता के नाम से जब ज़मीन है या प्रॉपर्टी है और जीवित रहते हुए वो अगर आपके नाम से कर देते हैं, मतलब आपके नाम से रजिस्ट्री कर देते हैं, आपके नाम से लिख देते हैं, तो कोई रोक नहीं सकता है, क्योंकि पिता के जीवित रहते हुए और पिता के नाम से प्रॉपर्टी है तब तक बेटा या बेटियों का किसी का कोई अधिकार नहीं होता है। आप उस प्रॉपर्टी का हिस्सेदारी नहीं होते हैं, हकदारी नहीं होते हैं। उनके न रहने के बाद ही उत्तराधिकारी आप बन पाते हैं। तो आप जीते जी उनसे लिखवा ले, रजिस्ट्री करवा ले, ये अलग मैटर है। लेकिन वो रजिस्ट्री नहीं करेंगे तो बाद में आपका भाई, आपकी बहन उस मकान में भी दावा करेंगे और उस ज़मीन में तो उनका हिस्सा रहेगा ही रहेगा। तो जिन दोस्तों ने ये सवाल किया है, मुझे उम्मीद है कि ये सवाल का जवाब उन्हें मिल गया होगा। मैंने बहुत विस्तार से बताने की कोशिश की है, सारी बात मैंने आपको बता दी है कि आप पैतृक संपत्ति पर घर मकान बनाते हैं तो बिना बंटवारा का नहीं बनाएं। अगर बनाते भी हैं, आप जितने भाई हैं तो सभी का पैसा लगा हुआ है तो अलग बात है, उसका चार हिस्सा, तीन हिस्सा, दो हिस्सा जितने भाई बहन है करके ले सकते हैं। कोई एक व्यक्ति पैसा लगाता है या फिर दो व्यक्ति पैसा लगाता है, जितने भी व्यक्ति पैसा लगाता है और कुछ लोग नहीं लगाते हैं, लेकिन सभी का समान अधिकार और समान हिस्सेदारी हो जाती है, क्योंकि प्रॉपर्टी पिता के नाम से होता है, माता के नाम से होता है, दादा के नाम से होता है, परदादा के नाम से होता है, और जिसका उत्तराधिकारी जितने लोग होते हैं सभी उसका हिस्सेदार हो जाते हैं, सभी उसका हकदार हो जाते हैं, क्योंकि ज़मीन तो पैतृक होता है या फिर उसमें उसका वो उत्तराधिकार हो जाता है, या फिर उस ज़मीन उस प्रॉपर्टी का वो भी उत्तराधिकार रहता है, इसीलिए डायरेक्ट दावा करेंगे। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिन्हें इन सभी चीज़ों का इल्म नहीं है, मालूम नहीं है, और वो होता क्या है, कहते हैं कि मकान में पैसा लगा हुआ है, घर में पैसा लगा हुआ है, मैं तो इसका हिस्सेदारी लूँगा, पैसे लूँगा या फिर ज़मीन ज़्यादा लूँगा। कोर्ट भी चले जाते हैं भाई के खिलाफ, चाचा के खिलाफ कोर्ट भी चले जाते हैं, कोर्ट में केस भी करते हैं और 10 साल, 20 साल, 15 साल लड़ते भी हैं, निष्कर्ष कुछ नहीं निकलता है। पता चलता है जिन्होंने उसने पैसा लगाया था उसमें 5 लाख रुपया और उसको अभी तक 15-20 लाख रुपया खर्च हो चुके हैं केस के चक्कर में, और 15-20 लाख ना भी खर्च हुआ, अगर 5-7 लाख ही खर्च हुआ तो मकान के बराबर खर्च भी हो गया। उसके अलावा 10 साल 15 साल बहुमूल्य जीवन का समय बर्बाद भी हुआ, कोर्ट कचहरी का चक्कर भी लगा और ज़िंदगी में उन्होंने 15 साल पीछे भी चला गया। तो दोस्तों इस तरह के लफड़ा में ना पड़े। अगर इस तरह का कोई विवाद है तो बाहर ही हल कर ले, कोर्ट जाने की ज़रूरत नहीं है। मैं इसीलिए इस तरह का वीडियो बनाता हूँ ताकि लोगों को सब चीज़ मालूम रहे, बात बात पे लोग कोर्ट ना जाए। आप किसी एडवोकेट के पास जाएंगे, किसी वकील के पास जाएंगे कोर्ट में, तो उनका तो वो काम है। जैसे मेरे पास आप आएंगे तो मेरा काम है केस लड़ना। अगर आप जिद करेंगे कि नहीं मुझे केस करना ही है, मुझे उसे सबक सिखाना ही है, मुझे उसे लड़ना ही है, तो मेरा तो मजबूरी है, मेरा काम है, क्योंकि मेरा पेशा है, प्रोफेशन है, तो मैं करूँगा है, तो केस कर देते हैं वो। बाकी आपके पास उसका प्रूफ नहीं होता है, कोई अच्छा दलील नहीं होता है, इस कारण से तारीख दर तारीख, तारीख दर तारीख, तारीख दर तारीख चलता रहता है। 15 साल, 20 साल, 30 साल चलता है, निष्कर्ष कुछ निकलता नहीं है। भाई से दुश्मनी भी मोल ले लेते हैं, कुछ हासिल होता नहीं। इससे बेहतर है कि अगर मकान बना ही लिया है आपने अपने पैसों से, या फिर आपके कोई भाई ने बना लिया, अपना पैसा लगाया, क्या जाता है। जब आपको मालूम है कि भाई बना लिया है तो चलो आपस में मिल बैठ के उसको कुछ खर्चा देते हैं, अगर उसमें देने के लिए मकान में तैयार है तो। अगर नहीं उसके हिस्से में आ जाती है तो अगर मकान उसने पैसा लगाकर बनाया है तो वो ज़मीन ही उसके हिस्से में दे दे, क्या जा रहा है।
अगर आपसी सहमति से सब कुछ किया जाए तो इसका निदान निकल सकता है, लेकिन मूछ की लड़ाई हो जाती है। कोई सोचता है कि सड़क किनारे उसका ज़मीन है जिसमें घर बना लिए, मुझे पीछे से मिल रहा है भाई, लेकिन उसको भी थोड़ा कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। अगर सड़क किनारे उसे मिल गया है, अगर महंगी ज़मीन है, भाई को अगर पीछे दे रहा है तो उसका भी फर्ज बनता है कि मेरा सड़क किनारे है, रोड किनारे है, महंगी ज़मीन है, उसे उस रोड में पीछे दिया जा रहा है तो उसके बदले उसे कुछ पैसा देना चाहिए, कुछ पैसा देना चाहिए रेट के हिसाब से निकाल के, उसका वैल्यूशन निकाल के और पैसा देना चाहिए उसको, ताकि उससे भी ये ना लगे कि मेरे साथ ठगी हुआ है, भाई ने धोखेबाजी किया है, बेईमानी किया है। यहीं पे थोड़ा लफड़ा हो जाता है। अक्सर देखते होंगे ज़मीन है, तीन भाई चार भाई पाँच भाई है, जब बंटवारा होता है तो किसी लंबा ज़मीन है तो किसी के आगे पड़ता है, किसी के पीछे पड़ता है, किसी के बीच में पड़ता है, और तीनों ज़मीन का वैल्यूशन अलग अलग हो जाता है, क्योंकि रोड साइड जिसका है ज़्यादा है, बीच में जिसका है उसका कम होता है, उसके पीछे होता है उसका रेट और कम होता है। तो इससे होता क्या है कि जो आगे लिया है उसे बीच वालों को पीछे वालों को कुछ कुछ पैसा देना चाहिए, नहीं तो इसका और निदान है। अगर आप रोड साइड ले रहे हैं, आगे ले रहे हैं, तो आपको कम ज़मीन लेना चाहिए, रेट के हिसाब से कम ज़मीन लीजिए, बीच में जो ले रहा है उसको थोड़ा ज़्यादा दीजिए, और जो पीछे ले रहा है उसको बहुत ज़्यादा मिलना चाहिए, क्योंकि वो सबसे पीछे है, और सबसे बड़ी बात कि उसको रास्ता भी मिलना चाहिए। तब जाकर कभी कोई झगड़ा नहीं होगा, कोई लफड़ा नहीं होगा, आपस में भाईचारा भी बना रहेगा और निदान निकलेगा, कोई दिक्कत नहीं, निदान आराम से निकल जाएगा। जो मकान का मैंने बताया आपस में मिल बैठ के करेंगे तो निकल जाएगा, थोड़ा आपको भी सहना है, थोड़ा उसको भी सहना पड़ेगा, तब जाकर निकल जाएगा। और नहीं जो सोच रखा है कि हमको केस लड़ना ही है, कोर्ट जाना ही है, उसे सबक सिखाना ही है, तो सबक सिखाएंगे क्या? आप सबक सिखाते सिखाते खुद सबक सीख जाते हैं, आपके बाल बच्चा विकास नहीं कर पाते, वो कमाते हैं, आप कोर्ट में जाकर लुटाते हैं। हालांकि कोई वकील इस तरह की बात नहीं बोलेगा, लेकिन जो मैं सिचुएशन देख रहा हूँ, जिस तरह के हालात देख रहा हूँ, और मैं वीडियो बना के लोगों से मना करता हूँ कि कोशिश कीजिए कोर्ट से बाहर ही मामला को हल कर लीजिए। कोई भी अगर बड़ा मामला भी है तो आप अपने पंचायत के सरपंच के पास जाइए या फिर मुखिया के पास जाइए, प्रधान के पास जाइए और उन लोगों से मिल बैठ के आपस में मामला हल कर लीजिए। इससे होता क्या है कि आपका समय बचता है, पैसा बचता है, और जो विकास करने वाले होते हैं दस पंद्रह साल उसमें आप बहुत सारा काम कर लेते हैं, लेकिन कोर्ट कचहरी के चक्कर में उलझ जाते हैं तो उतना व्यर्थ चला जाता है, आप दस पंद्रह साल पीछे चले जाते हैं। तो दोस्तों मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, अगर सब्सक्राइब कर रखा है तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं आपको। और इसी तरह बने रहे मेरे वीडियो में, मैं आपको नई नई वीडियो लेकर आता रहूँगा। मेरे चैनल पर इसी तरह आप बने रहे, इसी तरीके से नए नए वीडियो लेकर, नए नए टॉपिक लेकर हमेशा आता रहूँगा। आप सवाल करते रहेंगे, मैं जवाब में वीडियो बनाता रहूँगा। तो मिलते रहे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।